तो रिपब्लिक भारत लगातार सवाल पूछ रहा है दिल्ली से लेकर पंजाब तक हमने कोशिश की लेकिन जवाब नहीं मिला लोग कमेंट्स कहके बलकार सिंग भाग निकले इस भी समारी सेयोगी लोमस भी हमाई साज उड़ गए है लोमस ये जो महिलाओं का सिस्टेमाटि के केस में भी अर्विन केजिवाल ने चुप्पी साथ लीती लेकिन विभब कुमार को बचाने के लिए वो सड़क पर जरूर आ गये थे उसी तरीके से जब आमादमी पार्टी के जो पंजाब के मंत्री हैं उन पर सवाल खड़े होते हैं कि उन्होंने युपती को नौकरी दिलाने के एवज में उनके साथ वीडियो कॉल करके गलत हरकत की उस पर भी वो चुप्पी साथ लेते हैं और खुद बलकार सिंग जिन पर आरोप लग रहा है वो खुद चुपी साथ तेवे दिखते हैं केबल एक सब्द मुझ से निकलता है नो कमेंट्स क्या इस नो कमें नौकरी मांगने के लिए उनको कॉल करती है उसके साथ भी अबद बहबाद किया जाता है तो इससे साफ हो जाता है कि इंडिया ब्लॉक की तरफ से कोई बयान आया कोई जवाब आया और नहीं आप इस पूरे मामले में कोई जवाब आ रहा है लेकि रिपाब्लिक भारत रिपोर्ट आपको देखाते हैं जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है वैसे वैसे आग की घटनाए भी लगातार बढ़ने लगी है दिल्ली से लेकर जम्मो कश्पीर लखनौ से लेकर अलिगर तक आग का तांडव नजर आ रहा है दिल्ली के द्वारिका सेक्टर 18 में एक अप 12 बजे से 39 मई के रात 12 बजे तक 220 कॉल्स मिली थी मई उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनाओ के गोदाव में भी आग लग गई यसे लाखो का नुकसान हुआ इधर अलिगर की मथुरा रोड पर खूड़े की धेर में आग लग गई इस आग ने बड़े इलाके को अपन इसने को मिल रही है बीरो रिपोर्ट रिपाव्य भारत